Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज के वीडियो में जो है हम COMPUTER NETWORK और digitalelectronic के जो है क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके HSSC PGT screening 2016 में जो पेपर हुआ था उसके अंदर हम पहले COMPUTER NETWORK के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसके बाद डिजिटल के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यहाँ से दोनों को मिला के, दोनों सब्जेक्ट को मिलाकर आपके जो है पाँच क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो चलिए जो है अपनी आज की क्लास जो है वो स्टार्ट करते हैं। पहले हम जो है COMPUTER NETWORK के क्वेश्चन देख लेते हैं और ये जो क्वेश्चन था ये आपका यूजीसी नेट के अंदर भी आया था, तो आप देख सकते हो। अगर आप स्क्रीनिंग की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप बिल्कुल जो है नेट के previous year question को भी जो है रिवाइज कर सकते हो। यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि एनक्रिप्शन और डिस्क्रिप्शन जो है आपका कौन सी लेयर पर होता है, मतलब कौन सी लेयर पर होगा, फिजिकल लेयर पर होगा, एप्लीकेशन लेयर पर होगा, नेटवर्क लेयर पर होगा या प्रेजेंटेशन लेयर पर होगा, ठीक है। तो आपको पता है कि ओएसआई मॉडल का ये क्वेश्चन है। ओएसआई मॉडल के क्वेश्चन में जो आपकी लेयर होती हैं, ठीक है, कितनी लेयर होती हैं भाई, टोटल जो है आपकी सात लेयर होती हैं। सात लेयर कौन कौन सी होंगी? सबसे नीचे होती है आपकी फिजिकल लेयर, फिर होती है आपकी डेटा लिंक लेयर, ठीक है। सबसे पहले होगी आपकी फिजिकल लेयर, फिर होती है आपकी डेटा लिंक लेयर, उसके बाद होती है आपकी नेटवर्क लेयर, फिर होती है आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर के बाद सेशन लेयर, और सेशन लेयर के ऊपर होती है प्रेजेंटेशन लेयर, और प्रेजेंटेशन के ऊपर होती है एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। तो टोटल ये जो है आपकी सात लेयर होती हैं। एनक्रिप्शन और डिस्क्रिप्शन मतलब जो आपका डेटा है उसके साइज़ को छोटा और बड़ा करना, एनक्रिप्ट करना, ठीक है, वो ये जो है वो कहाँ पर होगा, आपका प्रेजेंटेशन लेयर पर होता है। तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा भाई डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये आपका यूजीसी नेट 2012 में भी आया हुआ है, ठीक है। दो क्वेश्चन आए थे भाई COMPUTER NETWORK में से। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आपका कि dash algorithm is public key encryption algorithm, ठीक है। इसमें से कौन सा ऐसा एल्गोरिथम है जिसमें आपका पब्लिक की आप जो है यूज करते हो, ठीक है। Caesar cipher algorithm, DES algorithm, AES algorithm या नैपसेक एल्गोरिथम, ठीक है। तो यहाँ पर जो सीजर साइफर जो एल्गोरिथम है ये आपका सब्सटीट्यूशन बेस्ड एल्गोरिथम होता है। कौन सा होता है भाई? सब्सटीट्यूशन बेस्ड एल्गोरिथम, ठीक है। और जो डीईएस और एईएस होते हैं ये होते हैं आपके सिमेट्रिक एल्गोरिथम, ठीक है, सिमेट्रिक की एल्गोरिथम होते हैं। और जो आपका नैपसेक होगा ये होता है आपका पब्लिक की, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर आ जाएगा भाई डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यहाँ पर पब्लिक की पूछा है, पब्लिक की एल्गोरिथम कौन सा है, तो नैपसेक जो है वो आपका पब्लिक की एल्गोरिथम होगा, ठीक है। उसके बाद जो है अब आ जाते हैं आपके digitalelectronic के क्वेश्चन। किसके आ जाएंगे? digitalelectronic के क्वेश्चन आ जाएंगे जो आपके HSSC PGT screening में आए थे, और यहाँ से आए थे आपके तीन क्वेश्चन, ठीक है। मैं आपको बता दूं 2016 में जो स्क्रीनिंग हुआ था उसमें जो है आपके 80 क्वेश्चन थे, ठीक है, 80 क्वेश्चन थे। और अभी जो आपका स्क्रीनिंग होगा उसके अंदर 90 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इस 80 में से जो है आपके 30 क्वेश्चन जो थे वो आपके COMPUTER SCIENCE के आए थे, ठीक है। तो अब 90 में से आएंगे तो आप देख सकते हो 40 क्वेश्चन के अराउंड जो है आप समझ सकते हो 40 क्वेश्चन तो आपके सब्जेक्ट के, प्लस कॉमन में भी आपका पाँच मार्क्स का कंप्यूटर हो सक होता है, ठीक है। तो 40 से लेके 45 क्वेश्चन जो है आपके कंप्यूटर के बिल्कुल आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो उसी के अकॉर्डिंग जो है आपके नंबर्स क्वेश्चन भी ज़्यादा हो जाएंगे।
अब देखो क्या बोल रहा है पहला question, the hexadecimal equivalence of the octal this, ठीक है, ऑक्टल नंबर दे रखा है और बोल, बोला है कि ऑक्टल को जो है आ, ये जो ऑक्टल नंबर है, ठीक है, three seven seven, three seven seven को आपको हेक्साडेसिमल में चेंज करना है, दैट इज सिक्सटीन की पावर में चेंज करना है, तो क्या होगा भाई, ठीक है। तो आप क्या करोगे, तीन तीन के पेयर बनाओगे, तीन तीन के पेयर कैसे होंगे, सेवन को आप बाइनरी में लिखोगे, सेवन को बाइनरी में क्या लिखते हैं, ट्रिपल वन, फिर सेवन है तो ट्रिपल वन, और थ्री को क्या लिखोगे, जीरो डबल वन, ठीक है। अब हेक्साडेसिमल में चेंज करना है तो हेक्साडेसिमल में अगर आप चेंज करोगे तो आप किसके पेयर बनाओगे भाई, चार चार के। तो मैंने ये चार का पेयर बना दिया, उसके बाद भाई उसके बाद मैंने ये चार का पेयर बना दिया, ठीक है। अब यहाँ से तो कोई पेयर बनेगा नहीं, पेयर बनेगा भी तो यहाँ पे आप क्या लगाओगे, तीन जीरो लगाओगे, ठीक है। तो अब देखो ये जो चार का पेयर है, ये जो चार वन होते हैं ये आपके कहाँ पर होंगे, एफ होता है दैट इज फिफ्टीन होता है, जो जीरो से लेके फिफ्टीन तक होता है, ठीक है। और उसके बाद जो है दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, इनको हम A B C D E F तक लिखते हैं, ठीक है। तो ये चार बार वन जो होगा वो आपका एफ होगा, ये भी आपका चार बार वन है एफ होगा, और ये ज़ीरो तो आपका कुछ होता ही नहीं है, तो आप इसको ज़ीरो लगाओ या ना लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप जब थ्री सेवन सेवन को जब हेक्साडेसिमल में चेंज करोगे तो आपका आंसर आएगा भी एफ एफ, तो दैट इज़ ए ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। इसके बाद देखो सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन में बोल रहा है द रेंज ऑफ इंटीजर, मतलब आपको बताना है जो इंटीजर की जो रेंज है ना, that can be represented by the thirty two bit computer using two's complement to represent integer, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देखो, आप दो तरीके से जो है आप रिप्रेजेंट करवा सकते हो, एक होता है आपका अनसाइंड बाइनरी और एक होता है टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आया ये टूज कॉम्प्लीमेंट से आपको पूछा है कि किस तरीके से आप टूज कॉम्प्लीमेंट को रिप्रेजेंट करवाओगे। तो अनसाइंड बाइनरी में आप रिप्रेजेंट करवाते हो जीरो टू टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है। लेकिन टूज कॉम्प्लीमेंट में हम क्या करवाएंगे, माइनस, ठीक है, हम क्या करवाएंगे माइनस एन अगर आपका जो है थर्टी टू है, यहाँ पर एन की वैल्यू क्या दे रखी है भाई, थर्टी टू बिट दे रखी है, तो एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, minus two minus two n minus one, ठीक है, minus two n minus one से लेके plus two n minus one और माइनस क्या आ जाएगा भाई, वन आ जाएगा, ठीक है। मैंने आपको जो है 40 DAYS CRASH COURSE जब करवाया था तो मैंने आपको ये जो है अच्छे से करवाया था, और अगर आप लोगों को ध्यान है तो आप जाके वहाँ से वीडियो को चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर आ जाएगा अभी डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि एन की वैल्यू क्या है थर्टी टू है, और थर्टी टू माइनस वन करेंगे तो माइनस टू की पावर थर्टी वन से लेके माई प्लस टू की पावर थर्टी वन माइनस वन, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है एक ही मैच कर रहा है, दैट इज डी ऑप्शन, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। लास्ट क्वेश्चन देखो भाई, क्योंकि तीन क्वेश्चन आए थे आपके डिजिटल में। थर्ड क्वेश्चन बोल रहा है it is possible to express every Boolean expression using, ठीक है, क्योंकि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि हर एक गेट से मतलब आप क्या बना सकते हो, बुलियन एक्सप्रेशन बना सकते हो, ठीक है। तो आपको पता है कि आपके जो दो गेट होते हैं वो यूनिवर्सल गेट होते हैं। क्या होते हैं? दो गेट जो होते हैं वो आपके यूनिवर्सल गेट होते हैं। कौन कौन से होंगे अभी? एक होता है नैंड और सेकंड होता है नोर, ठीक है। जैसे आप नैंड और नोर गेट से कोई भी आप गेट बना सकते हो, तो नैंड और नोर गेट से आप कोई भी बुलियन एक्सप्रेशन भी कर सकते हो, तो इसलिए जो है इसका आंसर क्या आ जाएगा अभी? डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा, ठीक है। बाकी एंड और not, and gate, or gate, not gate, ये आपके क्या होते हैं? ये आपके बेसिक गेट होते हैं। कौन से होते हैं भाई? बेसिक गेट, ठीक है। और ये जो होते हैं नैंड और नोर, ये आपके यूनिवर्सल गेट होते हैं। इनको यूज़ करके हम जो है कोई भी गेट जो है बना सकते हैं, ठीक है। तो आई होप जो है आपको ये दोनों सब्जेक्ट्स के जो क्वेश्चन है वो अच्छे से समझ में आए होंगे। समझ में आएगा कि कैसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में आते हैं। देखो अभी जो है चार साल पुराना पैटर्न, मतलब चार साल पहले आपका एग्जाम हुआ था, अब 2021 में आपका एग्जाम होगा, तो ऑब्वियसली जो लेवल है वो थोड़ा सा हाई होगा अभी पहले के कंपैरिजन में, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको देखना है। बाकी आपको सारी चीज़ें अच्छे से करनी है। आप मान के चलो कि भाई नेटवर्किंग में से भी तीन चार क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, डिजिटल में से भी तीन चार क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, तो यही है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमेशा की तरह चैनल को करो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, ज़्यादा से ज़्यादा आप फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, ठीक है, ताकि जो बच्चे स्क्रीनिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको हेल्प मिले, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.